है गाई दिस रोज कि तरियन बैक्ट वेत अन्दर वीडियो अगर आप में चानल नहीं किया तो सब्सक्राइब बैटन पर क्लिक करें बिल्कुल फ्री है उसका फाइदा होगा जब भी मैं अपनी वीडियो स्विश्व में प्लोड करूँगा तो आपको अपने आपतर चल द चाएगा तो जब एक इनसान जिंव में जाता है या इनसान के बारे में सोचता है तो उसके कुछ गोल होते है किसी को मिल्ट करनी होती है किसी को lean mask गेर करना पड़ता है तो हर individual के अलग-अलग goals होते है बड़ दीरे दीरे होता है कि इनसान को एहसास हो जाता है कि जो उसने goals set up किये थे जैसा उसने सोचा था कि मैं 2 महीने बाद ऐसी physics बना लूँगा मैं 3 महीने बाद ऐसी physics बना लूँगा वो goals उसके कभी भी achieve नहीं होने वाले है इसका सिर्फ एक ही reason है वो है lack of knowledge 90% cases में लोगों को नहीं पता होता है कि जो उन्होंने goals set up किये है उनको achieve कैसे करना है step by step हर individual के अलग-अलग goals होते है किसी को पतला होना होता है किसी को मोटा होना होता है किसी को lean body चाहिए किसी को muscle mass चाहिए तो उसके हिसाब से उसको अलग-अलग step लेने पड़ते है but 90% cases में मैं देखता हूँ लोगों को नहीं पता है कि उनको करना का है तो आज की video आपको बहुत ज़ादा help करेगी आपके goals achieve करने में तो make sure आप video को बिल्कुल भी skip ना करे पूरा देखे तो आज का मेरा topic है full week workout plan for every individual mainly इंसान दो type के होते है या तो होते है पतले या होते है मोते जो पतले लोग होते है उन्हें अपनी body में muscle mass gain करना होता है weight gain करना होता है अपना जो size अगो increase करना होता है कौन सी exercise perform करनी चाहिए full week workout plan according to every individual goals पहले बात करते हैं उन लोगों की जिनका structure पतला होता है जो पतले लोग होते हैं उनके क्या goals होते हैं या तो उनका अपना weight gain करना होता है या उनको अपनी body में muscle mass gain करना होता है या उनको अपना जो size है वो gain करना पड़ता है तो पहले बात करते हैं उन लोगों को किस दिन कौन सी exercise perform करनी चाहिए तो Monday को आपको अपनी lower body को train करना है मतलब आपको अपने legs को train करना है Tuesday को आपको अपनी chest को train करना है Wednesday को आपको अपने biceps per और triceps को train करना है Thursday को आपको चुटी मारनी है मतलब आपको कोई भी exercise perform नहीं करनी है Friday को आपको अपनी back को train करना है और Saturday को आपको अपने shoulder train करने है अब आप बोलोगे कुछ लोग भाई abs कब लगाए तो भाई अगर आपको lean gaining चाहिए muscle mass चाहिए monster gaining चाहिए या weight gaining चाहिए तो आपको abs की exercise को बिल्कुल भूलना पड़ेगा कुछ लोग होते हैं मेरे को बोलते हैं वीडियो में कि भाई आपके abs कांगे भाई मैं 70 kg से 82 kg का हो चुका हूँ muscle जो है वो इतना size बढ़ चुका है अगर मैं abs पे ध्यान देता ना तो मेरी जो muscle है वो कभी भी इतना mass कभी भी gain नहीं करपा दी तो अगर आपको muscle mass gain करना है weight gain करना है कुछ भी अपना structure चोड़ा करना है तो आप अपने abs को और cardio को बिल्कुल भूल जाए तो अब बात करते हैं मोटे लोग की जिनको एक rib physics चाहिए six pack abs चहिए उन लोगों को shoulder और traps को train करना है Thursday को उन लोगों को abs और cardio करनी है Friday को उन लोगों को अपनी legs को train करना है Saturday को उन लोगों को सारी exercise को mix करना है जो आपकी bicep, triceps, chest, triceps जो भी आपकी overall exercise है Saturday को आपको उनको train करना है Sunday को अपनी body को rest देना है ताकि आपकी बोड़ी जो मसल है वो रेकवर कर सके तो जिम में वरकाउट के दोरान इनसान यहीं परकलती करता है हर इंडिवीज्वल के अलग-अलग गोल्स होते हैं तो उसको अपने गोल्स को देखकर अपने वरकाउट प्लैन को चेंज करना बहुत जरूरी है अगर आप कटिंग में या गेनिंग में एक ही तरह की एक्सराइस परफॉर्म करते रहोगे तो जो आपकी मसल है वो कभी भी डेवलप नहीं हो पाएगी और जो आपके गोल्स है वो कभी भी अचीव नहीं हो पाएगे अगर आप gaining में एक पार्ट की exercise कर रहे हो तो जो आपकी calories है वो कम घटेगी और जो आपकी muscle tension है कम से कम time में वो muscle tension ज़ादा increase हो जाएगी अगर आप cutting में दो exercise को एक साथ उठा रहे हो तो main काम क्या होता है cutting में कि आपकी calories burn हो और आपकी muscle quality है वो और अच्छी हो जाए तो जो gaining में है जो muscle size में है जो muscle mass में है आपको रोज एक पार्ट को train करना है और जो आपका cutting में है आपको दो पार्ट को train करना है और हफते में दो बार abs लगाने है और cardio perform करना है तो I.O.B.O. मैंने आपको समझा दिया होगा कि आपको अपना पहले अपना goal देखना है कि में को करना क्या है फिर आपको अपना जो workout plan है वो choose करना है कि में को अब कौन सी exercise को perform करना बहुत जरूरी है तो अगर आप gaining mode में हो अगर आपको muscle size सही है या muscle mass सही है तो आपको अपनी workout को 45 minute के अंदर रखना है अगर आप cutting कर रहे हो तो आप अपनी workout को एक घंटा ले जा सकते है और अलग से 20 minute अपने abs को और cardio को भी time दे सकते है तो आयो भायो मैंने आपको समझा दिया होगा कि आपको किस दिन कौनसी workout करना बहुत जरूरी है तो भायो ये थी मेरे आज की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो भायो लाइक जरूर कर देना बहुत दिल से बनाई है वीडियो और I don't know कि कोई ये चीज़ बताता होगा किसी को या किसी को इतना फरक बढ़ता इन छोटी चीज़ों से क्योंकि इसी इसको लोग बहुत छोटा समझते है तो ये आपके लिए मेरे को बताना बहुत जरूरी था तो भायो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करना ना बुले सब्सक्राइब होना चाहिए और अगर आपने अभी तक मेरे को इंस्टाइब में फोलो नहीं किया तो आप जाए मेरे को इंस्टाइब में फोलो कर सकते है सेम अकाउंट है रोज के रिफिनेस के नाम से मैं वहाँ डेली अप्डेटर नहीं लगया हूँ आप पीस फॉकिंगेट्स